हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे। तो चलिए डिस्कस करते हैं आज का जो हमारा क्वेश्चन है वो थ्री का क्वेश्चन नंबर थ्री का फिफ्थ पार्ट होगा। स्टूडेंट मैं आप लोगों को बता दूं ये जो क्वेश्चन है ये क्वेश्चन नंबर थ्री है, पेज नंबर हंड्रेड एंड ट्वेल्व है, क्लास टेंथ के मैथ के cbsc बुक से लिया गया है। और इस क्वेश्चन में थ्री का फर्स्ट पार्ट, सेकंड पार्ट और थर्ड पार्ट, फोर्थ पार्ट मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ। आज का जो हमारा मेन टॉपिक है इस वीडियो का वो है क्वेश्चन नंबर थ्री का फाइव। ठीक है, इस वीडियो में हम क्वेश्चन नंबर थ्री का फिफ्थ पार्ट डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर जो थ्री में दिया गया है फिफ्थ पार्ट में वो दिया गया है डी की वैल्यू फाइव और एस नाइन की वैल्यू सेवेंटी फाइव, ए की वैल्यू हमसे पूछा गया है और ए नाइन की वैल्यू हमसे पूछा गया। मतलब ये कह रहे हैं कि फर्स्ट टर्म और नाइन्थ टर्म की वैल्यू फाइंड कीजिए। तो चलिए फाइंड करते हैं। तो यहाँ पर जो हमें दिया गया है इस क्वेश्चन में वो दिया गया है डी की वैल्यू फाइव, एस नाइन की वैल्यू सेवेंटी फाइव और ये जो एस नाइन में नाइन है ये हमारा एन की वैल्यू है। एन क्या होता है स्टूडेंट? एन होता है नंबर ऑफ टर्म। तो देखते हैं यहाँ पर स्टूडेंट, यहाँ पर जो ए की वैल्यू है वो हम सम का फार्मूला इस्तेमाल करके फाइंड कर सकते हैं। तो चलिए यूज करते हैं by using sum of N A P. तो यहाँ पर सम का जो फार्मूला होता है वो होता है S N is equal to N by two, two into A plus N minus one into D. ठीक है, ये हमारा सम का फार्मूला होता है। यहाँ पे हम फार्मूला इस्तेमाल नहीं करेंगे, थोड़ा लंबा हो जाएगा, तो डायरेक्ट वैल्यू पुट कर लेंगे। चूंकि हमें एस नाइन के प्लेस पर सेवेंटी फाइव हम डायरेक्ट पुट कर लेंगे। ए के वैल्यू हमें दिया नहीं गया है तो हम यहाँ पे रखेंगे टू ए और एन के प्लेस पे हम नाइन पुट कर लेंगे, तो N by two into two into A plus nine minus one into D की वैल्यू हमें फाइव दिया गया तो हम पुट कर लेते हैं। अब देखिए ये जो नाइन बाई टू है इधर इंटू में है, अगर हम इसको लेफ्ट साइड में भेजेंगे तो जस्ट अपोजिट हो जाएगा, यानी कि टू बाई नाइन हो जाएगा, क्योंकि ये डिनोमिनेटर में है तो उधर जाके न्यूमरेटर में इंटू हो जाएगा और ये न्यूमरेटर में है तो इधर आके डिनोमिनेटर में हो जाएगा। ठीक है, two into A two A बनेगा और nine minus one eight into five हो जाएगा। ठीक है, तो फर्दर होगा क्या, हम इसको कट कर सकते हैं, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री ट्वेंटी फाइव जा सेवेंटी फाइव और फर्दर मल्टीप्लाई करेंगे तो twenty five into two upon three is equal to two A plus eight five जा फोर्टी। सो नाउ फर्दर क्या होगा, ये ट्वेंटी फाइव टू जा फिफ्टी हो जाएगा, फिफ्टी अपान थ्री और ये प्लस फोर्टी जो है इधर आके क्या हो जाएगा, माइनस फोर्टी हो जाएगा, टू ए। ठीक है, फाइनली क्या होगा हम वो देख लेते हैं।
इधर हमारे पास बनेगा, देखिए ये एक फ्रैक्शन में है, ठीक है, फ्रैक्शन में तो हम इसको जाके यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे तो होगा क्या कि 50 मल्टीप्लाई बाई 40 120, 3 4 जा कितना होता है 12, जीरो में ऐसे ही अप्लाई कर लेंगे, so minus one twenty upon three is equal to two A. So finally जब हम 120 में से 50 को माइनस करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा माइनस सेवेंटी अपान थ्री। ये देखिए इधर टू जो है ये इंटू में है, इधर आके क्या हो जाएगा डिवीज़न में हो जाएगा, इज इक्वल टू ए। तो A is equal to finally क्या आ जाएगा माइनस सेवेंटी अपान सिक्स। तो ए की वैल्यू फिर क्या आएगी, तो देख लेते हैं यहाँ पर ए की वैल्यू आ जाएगी थर्टी फाइव अपान टू, नहीं सॉरी थ्री आएगी, थर्टी फाइव अपान थ्री आ जाएगा माइनस में। कैसे आएगा वो देख लेते हैं यहाँ पे, टू थ्री जा सिक्स और टू थर्टी फाइव जा सेवेंटी हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर ए की वैल्यू आ जाएगी thirty five upon three negative में। अब अगर एक बार हमें ए की वैल्यू पता चल गई तो हम यहाँ से ए नाइन्थ की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। तो चलिए हम ट्राई करते हैं कि ए नाइन्थ की वैल्यू कितनी आएगी। So for ninth term means A nine of given A P. तो जैसे कि आप लोग जानते हैं कि जो ए पी का फार्मूला होता है वो होता है A N is equal to A plus N minus one into D. यहाँ पर ए एन की वैल्यू मतलब ए नाइन की वैल्यू आपको फाइंड करनी है और ए की वैल्यू आपको पता है कि minus thirty five upon three अभी आपने फाइंड किया है। एन की वैल्यू नाइन है वो पुट कर दीजिए और डी की वैल्यू फाइव है। तो फाइनली क्या आएगा minus thirty five upon three plus nine minus one करेंगे तो आपके पास आ जाएगा एट मल्टीप्लाई बाई फाइव। तो minus thirty five upon three plus forty, eight five जाए कितना होता है फोर्टी। सो यहाँ पर हम जब मल्टीप्लाई करेंगे, चूंकि एक फ्रैक्शन में है तो यहाँ पर अगेन हम फोर्टी इंटू थ्री करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा one twenty minus thirty five plus one twenty upon three. आप अगर माइनस करेंगे यहाँ पर थर्टी फाइव में से वन, वन ट्वेंटी में से थर्टी फाइव को, तो साइन बड़े नंबर का लिया जाएगा। यहाँ पर वन ट्वेंटी पॉजिटिव बड़ा है तो साइन पॉजिटिव आ जाएगा, ठीक है। और टेन माइनस, देखिए जीरो में से फाइव माइनस होगा नहीं तो जाके ये टू से कर ही ले लेगा तो इसके पास टेन हो जाएगा। अब टेन माइनस फाइव करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा फाइव और वन माइनस थ्री होगा नहीं तो जाके उससे कैरी ले लेगा तो उसके पास हो जाएगा।
इलेवन, तो इलेवन माइनस थ्री करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा एट, ठीक है, एट्टी फाइव अपान थ्री। तो फाइनली अगेन आगे अगर हम डिवाइड करेंगे एट्टी फाइव और थ्री को तो ये आगे डिवाइड होगा नहीं, डेसिमल में हो जाएगा। तो आप चाहो आगे डिवाइड करो, आप चाहो यहीं पे आंसर को छोड़ दो। तो फाइनली हमारा यहाँ पर आंसर क्या होगा, जो नाइन्थ टर्म होगा वो हो जाएगा एट्टी फाइव अपान थ्री। कितना हो जाएगा, एट्टी फाइव अपान थ्री। तो यहाँ से हम कह सकते हैं therefore A is equal to minus thirty five upon three and A nine is equal to eighty five upon three. ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर होगा स्टूडेंट। उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो में आप लोगों को समझा पाया होगा। अगर ये वीडियो आप लोगों को हेल्पफुल लगा है तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। इसी प्रकार के वीडियो लेकर मिलते रहेंगे, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।